गाइस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे बांग्लादेश अंडर 19 वर्सेस श्रीलंका अंडर 19 के बीच जो होने वाला है दोस्तों वोमेन्स अंडर 19 ट्रायंगुलर सीरीज का मैच। इनडेप्थ दोनों ही टीम के बारे में एनालिसिस करेंगे, प्लेयर्स जिन्होंने इस सीरीज में ऑलरेडी खेल चुका है एक आधा मैच दोस्तों, उनके स्टैट्स के साथ साथ ना कुछ ऐसे डिफेंशियल पिक्स के बारे में मैं बताऊंगा, प्लेयर्स के बारे में मैं बताऊंगा, क्योंकि देखो दोनों टीम रोटेशन करेगा, चेंजेस करेगा, और उस प्लेयर को अगर आप ट्राई करोगे ना, खास करके सुबर्णा कर्मोकर, मैं नीचे बताने वाला हूँ, ठीक है, तो वो प्लेयर्स आपके लिए ग्रैंड लीग में वाइटल होगा, ठीक है। ध्यान से वीडियो देखना पसंद आए तो लाइक करना, चैनल में नहीं हो तो सब्सक्राइब करते हुए जुड़ सकते हो। टेलीग्राम इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा और इसके बाद और ऑलरेडी अपलोड हो जाएगा दोस्तों वीडियो बीपीएल का। जब ये मैच स्टार्ट होगा ना उससे पहले बांग्लादेश प्रीमियर लीग का मैच का मैं वीडियो मॉर्निंग सात से आठ बजे तक लाइव कर दूंगा, तो उसके लिए भी जरूर जुड़ जाना। टेलीग्राम इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। अब आता हूँ एनालिसिस में। बांग्लादेश अंडर 19 श्रीलंका अंडर 19, साढ़े ग्यारह में ये मैच स्टार्ट होगा, शेख कमाल क्रिकेट स्टेडियम कॉक्स बाजार। 125। देखो वुमेन्स क्रिकेट में आप सबको पता है कि रन थोड़े से कम बनते हैं, विकेट ज़्यादा गिरता है, हमें बॉलर स्ट्राइक करना ही है, समहाउ आपको बॉलर्स को दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा ट्राई करना है, ठीक है, कीप it in mind. तीन मैच टूर्नामेंट में एक बैट फर्स्ट, एक बैट सेकंड, एक मैच अबंडन हुआ है, ठीक है, अच्छा मैचेस चल रहा है, ठीक है। बांग्लादेश ने दोनों विन किया और बहुत तारीकी, बहुत बारीकी से विन किया, अच्छा खेल के विन किया दोस्तों। इनसे सुमैया अख्तर ओपन कराएगा, क्या ये मस्ट पिक प्लेयर है? देखो यहाँ से ना मैं ऐड करना चाहूँगा, यहाँ पे सुमैया अख्तर दो है, ये जो विकी है ना सुमैया अख्तर, ये सॉलिड प्लेयर है, इसको टीम में रख लो। और इसका डोमेस्टिक में भी बत्तीस का एवरेज है, चौंतीस मैच में आठ सौ दो। देखिए वुमेन्स क्रिकेट में विकी से बहुत सारा पॉइंट मिलता है, प्लस ये ओपन करते हैं और इनका डोमेस्टिक फॉर्म भी अच्छा है, तो इनको रख लेना, ठीक है। सुमैया अख्तर और विकी वाला, ठीक है, विकी वाला Sumaiya Akhtar, keep it in mind, okay. और उसके साथ मस्त इवा, क्या इसको लेना चाहिए दोस्तों? फिलहाल मैं मस्ट पिक नहीं मानता, बट इन्होंने एक मैच में सत्ताईस बनाया था हेड टू हेड में, अच्छा प्लेयर है, बैट फर्स्ट डिफेंशियल है, क्योंकि ना ये पकड़ के खेलते हैं, विकेट थ्रो नहीं करेंगे, लाइक फरगाना पिंकी। अरविंद तानी लास्ट मैच में बहुत अच्छा खेला, इकतीस रन बनाया था दोस्तों, ग्रैंड लीग चॉइस होगा, बट मैं रिपीट कर रहा हूँ, बैटिंग फर्स्ट ही ट्राई करो, बैटिंग सेकंड ना मैंने अक्सर नोटिस किया वुमेन्स क्रिकेट में थोड़ा सा प्रेशर में आता है प्लेयर, बैटिंग फर्स्ट ये स्लो खेलेंगी और आपको रन से मतलब है, तो ये रन बना लेंगी अरविंद तानी, ओके। सुमैया अख्तर इनका कैप्टन है, बैट फर्स्ट ट्राई करो, लास्ट मैच में बैट फर्स्ट में इन्होंने बत्तीस रन खेला था और अटैकिंग नॉक खेला था जहाँ पे चौका छक्का भी था, अच्छा चॉइस है। डोमेस्टिक फॉर्म, इस डोमेस्टिक रिकॉर्ड बहुत अच्छा है, बत्तीस का एवरेज, रिसेंट परफॉर्मेंस अंडर नाइनटीन वगैरह में इतना खास तो नहीं है, ऐसे भी हमें वुमेन्स क्रिकेट में कम ही बैटर लेना है, बट स्टिल अगर बैटिंग फर्स्ट होता है if you want try कर सकते हो, not a bad choice, decent सा चॉइस रहेगा। रबिया खान ये मस्ट है होना चाहिए और ये बेस्ट कैप्टन पिक है इस मैच में, इनसे बेटर कोई कैप्टन पिक है ही नहीं रबिया खान से। रबिया खान आपके लिए गो टू प्लेयर रहेंगी और कैप्टन रहेंगी। दोनों मैच में चार चार ओवर, एक मैच में तीन विकेट, एक मैच में एक विकेट, और इंपॉर्टेंट बात यह बैटिंग से ट्वेंटी थ्री बनाया लास्ट मैच में। इंटरनेशनल खेलती है बांग्लादेश के लिए, हम लोग वहाँ पे भी इनको लेते हैं, सॉलिड ऑप्शन है आपकी टीम में, ठीक है।
अफिया अशीमा, इन्होंने लास्ट मैच में दो विकेट निकाला चार ओवर में, उससे पहले तीन ओवर में जीरो विकेट थे बट सत्ताईस रन था। मैंने इसको अपनी टीम में लिया था, ये आपके लिए ड्रीम11 गेम चेंजर है। बाईस का एवरेज से ट्वेंटी फाइव मैच में फोर फोर्टी थ्री रन, एक सौ तीस ओवर पंद्रह विकेट, मतलब ये आइडियल ऑलराउंडर है। एकदम से जो जहर पिक है ना, मस्ट पिक, ये वाला वो प्लेयर है, ठीक है। और differential captain vice captain, but ऐसे प्लेयर्स को ना ग्रैंड लीग में आप ड्रॉप रोटेट भी कर सकते हो, क्योंकि मैंने अक्सर नोटिस किया ऐसे प्लेयर्स आपको फ्लॉप भी होते हुए दिखेंगे, ठीक है। क्योंकि देखो बॉलिंग से बहुत ज़्यादा कंसिस्टेंट नहीं है, पच्चीस मैच में पंद्रह विकेट, और बैटिंग से हमेशा आपको रन बनाते हुए नहीं दिखेंगी, तो ड्रॉप भी कर सकते हो ग्रैंड लीग में, स्मॉल लीग में रख लेना। यहाँ पे मैं नहीं लेने वाला इनको, मोमा को। फरिया अख्तर लास्ट मैच में एक विकेट निकाली थी, अच्छी चॉइस है, specially ball first default choice है, चार चार ओवर डालेंगे, ऊपर से left arm orthodox important choice है, डेथ में भी आ जाती है। टी ट्वेंटी I में सात मैच में सात विकेट। अशरफी यास्मीन अर्थी का फॉर्म बहुत खराब चल रहा है, ग्रैंड लीग चॉइस रहेंगी, ग्रैंड लीग में आप इफ यू वन ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग में फिलहाल मैं नहीं लूंगा। रिसेंट परफॉर्मेंस भी इनका बहुत गंदा है। हबीबा पिंकी ने दोनों मैच में तीन तीन ओवर डाला, इंपॉर्टेंट बात यह पावर प्ले में डाल दिया, जहाँ पे ओपोनेंट टीम ना थोड़ा सा देख के खेलती है। मुझे थोड़ा सा बहुत डेथ बॉलर चाहिए और स्पिनर चाहिए, फिलहाल मैं इनको नहीं लेने वाला। डोमेस्टिक ओवरऑल में पाँच मैच में उन्नीस ओवर दो wicket. Nishita Akhtar by default pick और कैप्टन नहीं बनाएगा कोई, मैं बना सकता हूँ। हेड टू हेड में इनका तीन विकेट है, must pick captain vice captain performance है, ठीक है, इंपॉर्टेंट चॉइस है। ओपनिंग बॉलिंग कौन कराएंगी? पिंकी, निशिता अख्तर, यार्थी, रबिया, निशी अख्तर, फरिया अख्तर डेथ में। डेथ में दोस्तों इस टीम से ना निशिता, फरिया और दोस्तों रबिया, स्पेशली रबिया तो करंट इंटरनेशनल टीम का रेगुलर मेंबर है। ये जो है ना फरिया एक आधा मैच खेल चुकी है और निशिता अख्तर भी इंटरनेशनल खेल चुकी है, keep it in mind, okay. कुछ प्लेयर है बेंच में बैठे हुए, फरीदा चोवा ये बॉलिंग करती तो मैं लेता, फर्स्ट मैच में इन्होंने बैटिंग किया था, बॉलिंग नहीं किया था। ओवरऑल इकतीस मैच में इक्कीस विकेट। ये जो प्लेयर है ना सुवर्णा कर्मोकर, ये इस मैच में आपके लिए ना कमाल की डिफरेंशियल चॉइस है। इन्होंने 16 मैच में 13 का एवरेज से 80 रन बनाया, बट इंपॉर्टेंट बात है 87 ओवर में 27 विकेट्स, कमाल की चॉइस है सुवर्णा कर्मोकर एस कैप वीसी। अगर खेलती है तो, अनिशा अख्तर खेलती है तो एज अ प्लेयर ले सकते हो, बाकी को इग्नोर करेंगे। अब आते हैं हम लोग श्रीलंका की तरफ। श्रीलंका से दोस्तों वीडियो को लाइक नहीं किया अब तक, लाइक कर दो। अगले मैचेस के कवरेज के लिए जरूर से ज्वाइन भी हो जाओ, टेलीग्राम डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा। श्रीलंका पहला हारा, फिर नो रिजल्ट आया। इनसे नेथमी सेनारत्ने आपको ओपन करते हुए दिखेंगी, ठीक है। क्या ये सही प्लेयर है, मस्ट बी प्लेयर है? देखो ये विकी करते हुए दिखेंगी। और यहाँ पे इनके साथ दोस्तों विकी में जो कंपटीशन है ना, मतलब किसके जगह, मतलब इसको लोगे या फिर एक और विकी है, एक और विकी कौन है, सॉलिड विकेट कीपर। दोस्तों एक और विकेट कीपर है ना अपना सुवर्णा कर्मोकर, ठीक है। सुवर्णा कर्मोकर नहीं यार, ये नाम जो है ना, नाम ही भूल जाता हूँ, ये रहेगा सुमैया अख्तर, ठीक है। ये आपके लिए विकी करते हुए दिखेंगे। तो स्लाइटली सेनारत्ने से वो ज़्यादा फॉर्म में भी है, हाईली सिलेक्टेड भी है, परफॉर्मेंस भी दिया है, तो मैं उनके साथ कंटिन्यू करूंगा। बस Senaratne if you want try कर सकते हो, अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप वगैरह खेल चुकी है ये। ड्यूनी वियांगा इंपॉर्टेंट पिक है, एक मैच में चार ओवर डाला, विकेट लेस थे, बट हाँ प्लेयर इनको रखना, एज अ प्लेयर तो रखना पड़ेगा, कैप्टनसी भी बना सकते हो, ओपनिंग भी करेंगी, बॉलिंग भी करेंगी, बॉल फर्स्ट जरूर कैप्टन बनाना। डोमेस्टिक ओवरऑल में सत्ताईस मैच में सत्ताईस विकेट, एक सौ तीन ओवर में, रिसेंटली अंडर नाइनटीन में सैंतीस, दो विकेट, दो रन, तीन विकेट।
नौ रन एक विकेट, पचपन जीरो दस तीन, अच्छी प्लेयर है। लास्ट मैच में wicket less but ball first जहर भी करेंगी, डेथ भी करेंगी। विश्मी गुनारत्ने एज अ प्लेयर ले सकते हो, आइडियली ना इनको ओपन आना चाहिए और वियंगा को वन डाउन आना चाहिए, क्योंकि विश्मी श्रीलंका के लिए इंटरनेशनल में ओपन करती है। अच्छी अटैकिंग प्लेयर है बट कंसिस्टेंट नहीं है, ठीक है। अटैकिंग प्लेयर है, अच्छी है बट कंसिस्टेंट नहीं है, कीप it in mind. नयाकरा ने एक ओवर डाला, ये ना एक आधा ही ओवर डालेंगे, फिलहाल मैं नयाकरा को नहीं लूँगा। आप चाहो तो ले सकते हो, फिलहाल मैं नहीं लेने वाला, क्योंकि मैं इनको, मुझे नहीं लगता ये बहुत ज़्यादा ओवर डालेंगे नयाकरा। ओके, रश्मिका सिवांडी कमाल की चॉइस क्या रहेंगी। देखो ये इनका करियर देखो, तीस मैच में ना सिक्सटी सेवन ओवर इक्कीस विकेट, ये ओवर कंप्लीट करने वाली प्लेयर नहीं है। लास्ट मैच में तीन ओवर में एक विकेट मिला, फिलहाल सेफ है, बट ये क्या ओवर कंप्लीट करेंगी बोलना मुश्किल है। रश्मि नेत्रांजलि ये बैटिंग से पॉइंट्स दे देंगी और बॉलिंग से तीस मैच में 83 ओवर 25 विकेट, लास्ट मैच में सिर्फ एक, एक वन पॉइंट थ्री ओवर डाला था, तो ये कंसिस्टेंट तो नहीं है, ठीक ठाक चॉइस है। और इन्होंने ना बॉलिंग बहुत पीछे से स्टार्ट किया था, हो सकता है कि ये डेथ में करे, तो मैं क्या बोल रहा हूँ कि मैं सेफ मानता हूँ इनको, चलो रख लेते हैं, बैटिंग से भी कुछ पॉइंट्स दे देंगी। गिम्हानी ने तीन विकेट निकालने के बाद कोई इसको ड्रॉप नहीं करेगा, बट इसका करियर में उनतीस मैच में सिर्फ अठारह विकेट है, ग्रैंड लीग में जरूर रोटेट कर सकते हो। निशान सलाह नहीं लेने वाला, हशनी ने बॉलिंग नहीं कराया, नहीं लूँगा, बट डोमेस्टिक में चार मैच में छः विकेट है तेरह ओवर में। रिश्मी संजाना अच्छी चॉइस है, सत्ताईस मैच में छब्बीस विकेट पैंसठ ओवर। लास्ट मैच में कुछ खास परफॉर्मेंस दे नहीं पाया था, फिलहाल शायद मैं ना ही लूँ। ये जो प्लेयर है ना निमांतिका अच्छी है, पंद्रह मैच में डोमेस्टिक में सोलह विकेट छियालीस ओवर, नंबर ऑफ ओवर्स इनके इन लोग के मुकाबले ना इनका ज़्यादा है, तो फिलहाल मैं इनको रखूँगा। और ये जो टीम है ना, इन्होंने छः सात बॉलिंग यूज़ करना है, ठीक है, <laughs> मतलब बांग्लादेश वुमेन्स भी दोस्तों छः सात बॉलिंग यूज़ करेंगे, ऐसा नहीं कि नहीं करने वाली, बट मुझे ऐसा देख के लग रहा है कि ये वाला टीम ना आपको ज़्यादा नंबर ऑफ बॉलर्स यूज़ करते हुए दिखेंगे। Let's see क्या होता है। तो यहाँ पे थोड़ा रिस्क बन सकता है कि इनके ओवर्स कट होंगे। ओपनिंग बॉलिंग रश्मि का, रश्मि और विहंगा, डेथ में रश्मि, गिमानी और रश्मि का करते हुए दिखेंगी। अदर्स प्लेयर्स यहाँ पे है, चेकआउट कर सकते हो, कुछ भी प्लेयर ऐड होता है, ठीक है, यहाँ पे एक और देख लेना। अब चलते हैं हम लोग ड्रीम इलेवन टीम में। गाइस अपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करो और फटाफट से ज्वाइन हो जाओ टेलीग्राम। मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक ऐड कर दूंगा, लिंक पे प्रेस करना है और रिडायरेक्ट होना है टेलीग्राम पे। इस टीम से जो बेंच में प्लेयर बैठे हुए हैं ना, इनमें से कोई मुझे खास लग नहीं रहा है। हाँ, दहामी सेनात्मा का रिकॉर्ड अच्छा है, सत्रह मैच में सोलह विकेट, बट सिर्फ चौंतीस ओवर है, थोड़ा रिस्क होगा। अब चलते फटाफट से ड्रीम इलेवन टीम। गाइस फिलहाल जो ड्रीम इलेवन टीम रहेगा ना, सबसे पहले ये तो मेरा मस्ट भी प्लेयर है एस अख्तर सुबर्णा, ठीक है। और अब हम लोग देखते हैं यहाँ पे किसको ले सकता हूँ मैं। देखो एस अख्तर जो है ना, ये बैटिंग से लास्ट मैच में पॉइंट दिया था, बट बैटिंग थोड़ा नीचे करती है। इन्होंने बॉलिंग से पॉइंट्स दिया था, तीन ओवर डाले थे बॉलिंग से, और बैटिंग भी कर लेंगी, बैटिंग थोड़े कम करेंगी शायद, बट हाँ बॉलिंग से तीन ओवर डाले थे ये। देखो यहाँ पे देखो नंबर्स ऑफ ओवर कहाँ गया, ये रहा, तीन ओवर। देखो ओवर्स बॉल तीन ओवर, एक विकेट भी था इनका। तो फिलहाल मैं इनको ले लेता हूँ क्योंकि मैं इतना तो पता है कि सब इनको लेंगी। अशिमा को रख लिया। यहाँ से दोस्तों वियंगा मस्ट पिक है, संजना ठीक ठाक चॉइस है, बट लास्ट मैच में ओवर सिर्फ एक एक ही ओवर डाल रही थी, ठीक है, थोड़ा सा रिस्क हो सकता है। यहाँ से गिमानी मस्ट पिक हो गया, रबिया मस्ट पिक, रेशमी ने पीछे बॉलिंग किया था, डेथ कर सकती है, मैंने रख लिया, ठीक है। अर्थी नहीं लूँगा, कौशल्या नहीं लेने वाला, निशित अख्तर मस्ट पिक प्लेयर है, फरिया अख्तर चार ओवर डिफॉल्ट है, निमांती का चार ओवर है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये हो गया। अब एक प्लेयर ना मैं अपने मर्जी से ले सकता हूँ किसी को भी, ठीक है। तो मैं अब यहाँ पे मैं सीरियसली बताऊँ, पिंकी को ट्राई कर सकती हूँ, इन्होंने पावर प्ले में विकेट निकाला था। आ, मैं थोड़ा सेफ जाता हूँ, ठीक है। ये जो इंटरनेशनल खेल चुकी है ना श्रीलंका के लिए, इनके साथ मैं जा रहा हूँ रजा पक्षे के साथ। और फिलहाल के लिए मेरा जो कैप बीसी बनेंगे ना, फिर से एक बार रबिया को मैं कैप्टन बनाऊंगा। वाइस कैप्टन दोस्तों विहांगा बहुत बढ़िया चॉइस है। बॉलिंग फर्स्ट मैं शायद इन्हीं के साथ जाऊँ, बॉलिंग सेकेंड होता है तो रिस्क होगा, या फिर इनके साथ भी जा सकते हो, इनके साथ भी जा सकते हो, ठीक है। बॉल फर्स्ट स्पेशली दोनों सही चॉइस है। फिलहाल के लिए मैं विहांगा के साथ ही कंटिन्यू करता हूँ। फिलहाल के लिए ये रहेगा कवरेज इस मैच के साथ साथ गाइस अगले मैचेस के कवरेज अपडेट डेमो टीम मैं आपके साथ टेलीग्राम पे शेयर करूँगा। आपको जुड़ना है टेलीग्राम, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेंगे। फिलहाल ये रहेगा कवरेज। Thank you guys, मिलते हैं मैच टाइम पे टेलीग्राम पे। Thank you.